Hey guys, welcome back to my YouTube channel. This is Ankush Sharma and you are watching my another new video. Video start करने से पहले प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और वीडियो लाइक करना ना भूलें। तो अगर आप लोगों के पास स्टैंडर्ड है या कोई भी royal enfield बाइक है और आप उसका जो टायर साइज़ अगर ब्रॉड कराना चाहते हैं तो हाँ ये वीडियो आपके लिए बनी है। वीडियो प्लीज़ लास्ट तक देखना। सबसे पहले मैं इस बाइक के बारे में बता दूँ, ये 2019 मॉडल स्टैंडर्ड है और बी एस फोर बाइक है। देख सकते हैं आप, इसमें फ्रंट में डिस्क ब्रेक भी नहीं है। इसमें जो रियर टायर साइज़ आता है वो आपको मिलता है three point two five into में नाइनटीन, लेकिन हमने इस बाइक में अपग्रेड किया है टायर रियर साइज़ जो इसका, उसको काफ़ी ब्रॉड लुक दे रहा है। आप देख सकते हैं पीछे से इसका टायर इतना पतला था कि मतलब जैसे ब्रेक मारते थे वैसी बाइक स्किड करती थी और ब्रेकिंग भी इसकी इतनी अच्छी नहीं थी, लेकिन ये टायर डलवाने के बाद ब्रेकिंग काफ़ी अच्छी हो गई है। और जैसे मिट्टी वगैरह में जो ऑफ रोडिंग में मतलब जो बाइक की ग्रिप है वो भी काफ़ी 200% तक इंक्रीज़ हुई है वो ग्रिप तो मैं, और बाइक का जो बैलेंस है वो भी काफ़ी अच्छा हो गया है और बिल्कुल मतलब रोड से चिपक के चलती है बाइक। उस टायर में तो थोड़ा सा मतलब बाइक का डिसबैलेंस होने का डर रहता था। वो अगर वही हम स्टॉक साइज़ वाला टायर डलवाते तो वो आपको वो उस टायर मेरे ख्याल में 1500 तक पड़ जाता मैक्सिमम। तो अब जब जैसे आपने पिछली वीडियो देखी थी मैंने, ये मेरे फ्रेंड की बाइक है, इसमें हमने जब alloy wheels अपग्रेड कराए तो हमने सोचा कि रियर टायर भी अपग्रेड करा देते हैं। ये इसका टायर साइज़ आप देख रहे हैं वन ट्वेंटी एटी और अठारह, मतलब वन ट्वेंटी एटीन और एटीन, यानी एक सौ बीस अस्सी अठारह। और ये एम आर एफ का टायर है, nylogrip zapper इसका नाम है। और मार्केट में हमें ये karol bagh से डलवाया हमने, हमें ये पड़ा है बाईस सौ पचास रुपये का इंक्लूडिंग फिटिंग, या शायद बाईस सौ रुपये का है इंक्लूडिंग फिटिंग। और इससे ये जगह जो बची हुई है, बिल्कुल थोड़ी जगह बची हुई है। पहले लग रहा था कि जैसे पंचर होएगी बाइक तो दिक्कत होएगी, हम तो मतलब शॉपकीपर को बोल रहे थे कि आप 110 नंबर का टायर डाल दो, बट उन्होंने हमें प्रेफर किया कि बाइक का लुक अच्छा हो जाएगा और ग्रिप भी अच्छी आएगी और टच वगैरह नहीं होगा, मैं गारंटी देता हूँ। तो फिर हम कन्विंस हो गए कि चलो अगर टच नहीं होगा तो दिक्कत नहीं आएगी, तो क्या दिक्कत है, फिर ये लगा लेते हैं, इससे लुक भी अच्छा आएगा। और रियल में लुक अच्छा आ रहा है। और बाइक पता नहीं कैसे एक बार पंचर हो चुकी है पहले ही एक दो दिन में ही, तो उससे बहुत मोटी कील थी, लेकिन उससे भी कोई दिक्कत नहीं हुई। पंचर होने के बाद भी हवा तो एकदम निकली नहीं क्योंकि ट्यूबलेस है, और चैन वैन में भी साइड में टायर नहीं लगा, पंचर लग गया था उससे पहले। तो अगर आप भी अपनी स्टैंडर्ड में लगवाना चाहें तो ये टायर आसानी से लगवा सकते हैं। बाकी अगर कोई भी इस टायर के जो रिस्पॉन्स वगैरह या रिव्यू जो भी होगा वो लॉन्ग टर्म रिव्यू शेयर करने की अगर आप कमेंट करेंगे तो हम शेयर कर देंगे। बाकी अभी कम से कम 200-300 किलोमीटर बाइक राइड हो चुकी है, तो अब तक तो कोई इसमें ऐसी एज सच इशू आया नहीं है।
और काफ़ी अच्छी चल रही है बाइक और मतलब जो ग्रिप है ना, वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है और ब्रेक मारते बाइक कंट्रोल में रहती है और रुक जाती है। पर आप डिस्टेंस देख लीजिए, टायर के और चैन के बीच में गैप बिल्कुल कम है, बहुत ज़्यादा कम है। और साइड में भी, क्योंकि स्टैंडर्ड का जो टायर साइज़ है वो 3.25 इंटू में 19 आता है तो काफ़ी पतला होता है। और जो ये रिम है, मैंने पिछली वीडियो में भी बताया था, एटीन इंच का रिम है, क्योंकि इस टायर की प्रोफाइल थोड़ी सी लो है, इसलिए ये टच नहीं हो रहा ऊपर की बॉडी में। अगर 19 इंच में ही हम 120 नंबर का टायर डलवाते तो 100 परसेंट टच होने के उसके चांसेस होते। चांसेस क्या, वो टच ही होता। अब इसमें 18 इंच की रिम है और जैसे 120 नंबर का इसका टायर और जो जो उसकी प्रोफाइल है, जो मतलब उसका रेशियो है, तो वो 80 है, 80 यानी 80, तो 120 का 80 परसेंट आप लगा सकते हैं, मतलब उसकी जो विड्थ है, तो 120 का 80 परसेंट आप कैलकुलेट कर लें, वो उसकी विड्थ है। तो इस वजह से उसमें टच होने में कोई ऐसा इशू है नहीं, यानी लगभग 96 mm की उसकी इशू वो है विड्थ। और ये टायर ना राउंड शेप में है, आप देख सकते हैं कर्व में है, तो इसका माइलेज पे भी कोई अभी तक इतना इफेक्ट नहीं आया। बाकी लॉन्ग टर्म में बताएंगे अगर आपने कमेंट किया तो। बाकी कमेंट करके ज़रूर बताना आपको वीडियो कैसी लगी, इन्फॉर्मेटिव लगी या नहीं। ये थी आज की वीडियो, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।